हलो दोस्तों आप सबका स्वागत है दे मोस्ट डिमांडेड वीडियो में जिसका टाइटल है कि पढ़ाई करते वक्त नींद आने से कैसे बचें बहुत सारे लोगों को ये दिक्कत आती है पढ़ाई करते वक्त कि उनको नींद आ जाती है या नींद आने लगती है तो दोस्तों मैं आपको बताना चाओंगा शुरुआत में मुझे भी काफी नींद आती थी जब मैं पढ़ाई करता था पूट को उसका पता होना चाहिए कि मुझे पढ़ाई करते वक्त नींद आती ही क्यों है उसका रीजन क्या है तो वह हमें वो ढूणना पड़ेगा तो पढ़ाई के वक्त नीद आने के बहुत सारी reasons होते हैं जैसे कि रात में कम नीद आना या कम सोना पढ़ाई में interest ना होना distracted feel करना बहुत lazy होके पढ़ाई करना late करके पढ़ाई करना तो अब दोस्तों मैं आपको कुछ तरीके बताने जा रहा हूं जिससे आपकी ये पढ़ाई के टाइम आने वाली मिठी नीद बंद हो जाएगी जी हाँ तो दोस्तों point number one आज के टाइम में हर कोई रात को सोने से पहले अपना phone यूज़ कर रहा होता है जिसके वज़े से उसे रात में अच्छे से नीद नहीं आ पाती और सुबह उठने पर वो fresh feel नहीं करता और ऐसे ही पूरा दिन उसका आलज में चला जाता है तो आपको अपनी नीद के cycle को अच्छे से proper way में maintain करना होगा complete करना होगा जिससे आप सुबह उठो तो fresh feel करो रात में जल्दी सोने की कोशिश करो और phone का इस्तिमाल ना ही करो तो अच्छा है कम से कम 7 गंटे की नीद तो आपको लेनी ही पड़ेगी अगर आपको अच्छी तरीके से बढ़ाई करनी है आपका brain proper way में तभी function कर पाएगा जब आप proper नीद कम्पलीट करोगे वो अच्छी तरह से function करेगा और आपको पढ़ाई करने में भी दिक्कत नहीं आएगी तो सबसे पहला आपको ध्यान यही रखना है कि अपनी नीद को maintain करके रखना है कम से कम 7 गंटे की नीद आपको लेनी ही चाहिए सबसे important यह है कि जब भी आप पढ़ने के लिए बैठें तो उससे पहले कोई भी हैवी मील कंजूम ना करें जैसे कि अगर आप राजमा चावल खाके अगर पढ़ने बैठेंगे तो आप अपने सपनों में ही पढ़ाई करेंगे तो इसलिए always consume light food before study या तो आप अपने मील को कुछ हिस्सों में डिवाइड करें और पढ़ते वक्त ब्रेक लेने के बाहने थोड़ा-थोड़ा मंच करते रहें इससे आपको नींद भी नहीं आईगी और आप भुके भी नहीं रहेंगे तो यह आपको करना है don't have heavy meals कोई भी भारी खाना जो है वो आप ना खाएं पढ़ाई करने से पहले light food खाएं जिससे कि आपको पढ़ाई करते वक्त नींद ना आए तो यह भी आपको बहुत फाइदे मन रहेगा सो दोस्तों point number 3 create a to-do list समझे कि कल सुबह आपको पढ़ाई करनी है और अगर आप बिना decide कि कोई भी random topic उठा के पढ़ने लगेंगे तो obvious सी बात है कि आपको उस topic में interest नहीं आएगा और आपको नेंद आना शुरू हो जाएगी इसका solution यह है कि आपको एक to-do list बनाना है एक दिन पहले उसमें सारे topics mention करो जो आपको कल पढ़ने है जब आप पढ़ने बेठोगे तो आपको अपने आप interest आने लगेगा और आपको नेंद आने के chance कम हो जाएगे लेकिन अगर आपको फिर भी नेंद आए तो next point आपके लिए है तो ये काम आपको जरूर करना है जो भी काम आपको करना है उसकी एक list बना ले जिसे कि हम to-do list कहते हैं आपके mobile phone में भी काफी ऐसी apps हैं जिसके अंदर आप ये list बना सकते हैं तो अगर आपको जो भी पढ़ना है वो पहले से decided होगा तो आप उस काम को complete करने के बाद में आपको एक feeling आएगी completion की जिसको winner type feeling बोलते हैं आपको काफी अच्छा feel होगा तो अगर आप वो list बना कर उस list को complete करोगे तो फिर आप जो भी काम करोगे उसको आप complete करे बिना नहीं छोड़ोगे point number 4 have hot beverage and fresh juice जब भी आप पढ़ने बेटें तो आप कोई hot beverage जैसे की black coffee या green TPGA without sugar I know ये दोनों चीजों का taste आपको पसंद नहीं आएगा लेकिन अगर आप इने consume करते हैं तो आप अच्छे से focus कर पाऊगे साथ ही इनका bitter taste आपको सोने से बचाएगा और जिने hot beverages पसंद नहीं है वो fresh juice लें और हर 5 मिनट पर एक एक sip लें point number 5 drink water जैसे की आप कोई physical activity करते हैं उसके बाद आपको प्यास लगती है ठीक वैसे ही जब आप पढ़ाई करते हैं तो आपका brain काफी थत जाता है लेकर आपको प्यास नहीं लगती due to this हमारा focus दिरे दिरे गाइब हो जाता है आप अपने साथ हमेशा एक पानी की बोटल रखिए और 5 या 10 मिनट में दो दो sip लेते रहिए पीते रहिए believe me it works like a wonder और आपको थकान भी महसूस नहीं होगी point number 6 try water therapy water therapy मतलब जब आपको पढ़ते पढ़ते नींद आए तब जल्दी से एक cold shower ले लीजिए इससे आपकी बोड़ी में blood circulation इंप्रूव होगा और आपकी नींद फूर हो जाएगी और अगर आप नहना नहीं चाहते तो सिर्फ एक आँखों पर अपनी fresh water water splash कर लीजिए five to ten times ठीक है मैं खुद अपनी आँखों पर water splash करता हूँ जिससे मुझे पढ़ते वक्त नींद नहीं आती ये काम करता है तो जब भी नींद आए एक बार water therapy कर लीजिए point number 7 keep moving बैड और सोफे पर बैटकर तो आपको बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं करनी चाहिए यहां पर बैटकर पढ़ने से तो बड़े बढ़ों को नीद आ जाए always have a desk and a chair या फिर जमीन पर बैटकर पढ़ाई कीजिए और जब आप continue पढ़ाई कर रहे हो तब आपको बीच बीच में उठके थोड़ी walk करनी चाहिए ताकि आपकी बोड़ी में moment हो continue बैटकर पढ़ने से आपको नीद तो आएगी ही but it has adverse effect on your body too थोड़ा walk करें, exercise करें जिससे कि आपकी बोड़ी की muscles वापिस activate हो सकें point number 8 listen to rock music जब भी नीद आये पढ़ते वक्त तो EDM music या rock music सुने और थोड़ा बोड़ डांस भी कर ले this is one of the most effective tips used by people who feel sleepy while studying try करके मुझे comment section में जरूर बताएं दोस्तों point number 9 tech catnap अगर उपर के सारे बताएगे points follow करने के बाद भी अगर आपको नीद आती है पढ़ाई करते वक्त तो आप एक catnap ले सकते हो 5 या 10 मिनट का एक quick nap लेने से आपका mind of office से refresh हो जाएगा ध्यान रखे nap लेते वक्त कहीं आप पूरी तरह से नीद ना ले लें एक alarm clock रखें अपने पास या अपने घर के किसी member को request करें कि वो आपको जगा दें या उठा दें quick nap लेने से आपका brain जो है वो refresh हो जाएगा और आप अराम से back to studies मोड में चले जाएगे तो ये आप कर सकते हैं अगर आप पर कुछ भी काम नहीं कर रहा है तो दोस्तों point number 10 it takes time ये सारे बताई हुए points को follow करते हुए आपको फिर भी नहीं दा सकती है पढ़ाई करते वक्त तो आपको निराश नहीं होना है it takes time to form lifetime habits आप try करते रहिए मुझे खुद को time लगा था ये सारे habits को form करने में तो give up ना करें और आगे बढ़ते रहें आप इन सब points में से कौन सा point try करने वाले हैं वो मुझे comment section में जरूर बताएं और essay study related दूसरे videos मेरे चैनल पर देखना ना भूलें वीडियो पसंद आई हो तो like जरूर करें अपने friends और family के साथ share जरूर करें तो मिलते हैं अगली ऐसी वीडियो में तब तक के लिए take care and love you all